स्पेशल रिपोर्ट में अब बात करते हैं प्रदेश में फैली तेंदुए की दहशत को लेकर। प्रदेश में तेंदुए के हमले से दहशत मची हुई है। उदयपुर में गुरुवार को शाम तक बीते 24 घंटे में भीतर आपको बता दें तेंदुए ने दो लोगों को अपना निवाला बना लिया। दो सप्ताह पहले भी तेंदुए ने एक महिला को मार डाला था। बीते पांच महीनों में यहां तेंदुए के हमलों में आठ लोगों की जान जा चुकी है। प्रदेश में तेंदुए के बढ़ते हमलों की बड़ी वजह इनकी आबादी का बढ़ना भी है। वन विभाग की ओर से किए गए वाटर होल सेंस सेशंस के अनुसार इस साल तेंदुए की आबादी 925 हो चुकी है, जो 2022 में 818 थी। आपको बता दें कि 8 सितंबर को 40 वर्षीय मीराबाई की तेंदुए ने हमले में जान ले ली थी। और इंसानी मौतों के बढ़ते मामलों को देखते हुए वन विभाग ने एनडब्ल्यूबी को पत्र भी लिखा है। इसके अलावा वन विभाग ने राजस्थान में तेंदुए का संरक्षण करने वाली एनटीसीए से भी संपर्क किया है। मामले में सहायता की मांग की गई है। वहीं वन विभाग की टीमें आदमखोर पैंथर को पकड़ने में जुटी हुई हैं, लेकिन अभी तक उन्हें कोई सफलता नहीं मिल पाई है। पैंथर्स की ओर से किए जा रहे अटैक से इलाके में खौफ का माहौल है। जानकारी के मुताबिक पैंथर ने पहला शिकार बुधवार शाम को गोगुंदा इलाके में नाबालिग लड़की को अपना निवाला बनाया था। इस घटना के 24 घंटे के भीतर फिर गोगुंदा इलाके में पैंथर ने शाम को एक युवक पर हमला कर उसे मार डाला। युवक गोगुंदा के भेवड़िया गांव का रहने वाला था। पैंथर ने उस पर जंगल सिवार आते समय हमला किया और पैंथर के हमले में मारे गए युवक की पहचान खुमाराम के रूप में हुई है। तो उदयपुर में इस वक्त तेंदुए की दहशत देखने को मिल रही है। 24 घंटे में दो लोगों को तेंदुए ने अपना शिकार बनाया है और 11 दिन में तीन लोगों की अब तक जान जा चुकी है। पांच महीनों में आठवीं जान गई है। 8 सितंबर को तेंदुए के हमले में एक महिला की जान गई थी। 40 वर्षीय मीराबाई को तेंदुए ने अपना शिकार बनाया था। वन विभाग ने एनडब्ल्यूबी को पत्र लिखा है। वन विभाग ने एनटीसीए से भी संपर्क किया है। वन विभाग की टीमें पैंथर को पकड़ने में इस वक्त जुटी हैं।
वहीं भरतपुर के केवलादेव नेशनल पार्क में एक बार फिर पैंथर का मूवमेंट दिखा है। बता दें कि ब्लॉक में पाइथन इलाके में सड़क पर पैंथर दिखा। पुलिस अधीक्षक मृदुल कच्छावा शाम को घूमने गए थे। इस दौरान उन्होंने मूवमेंट को कैमरे में कैद किया। प्रशासन को मामले की जानकारी दी। घना प्रशासन ने पार्क में घूमने वाले पर्यटकों को एडवाइजरी जारी की है। पार्क में अकेले ना घूमें क्योंकि पार्क में पैंथर की मूवमेंट देखी गई है। राजस्थान में पैंथर पिछले 11 दिन में तीन लोगों की जान ले चुका है।